बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बनना है Chicken Steam Roast। तो जी हाँ जनाब, बहुत ही मज़े की रेसिपी आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। रेसिपी बहुत ईजी है, आप लोगों ने पूरी फॉलो करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले चिकन को करेंगे मैरिनेट। इसके लिए अच्छी सी गाढ़ी गाढ़ी सी दही ले लिया मैंने तीन खाने के चम्मच के करीब। ये डाल दिए बॉल में। साथ ही वन पिंच जायफल, वन पिंच जवतरी और साथ ही one tablespoon green chilli paste और डेढ़ टी स्पून के करीब मैंने लहसुन का पाउडर ले लिया है। ये सारी चीज़ें इसमें शामिल कर देंगे। अब साथ ही मैं शामिल करूँगी इसमें गरम मसाला वन टेबल स्पून, लेमन जूस इसमें जाएगा दो टेबल स्पून भर के, नमक डेढ़ टी स्पून के करीब शामिल करेंगे इसमें, पिसी लाल मिर्च वन टेबल स्पून, पिसा धनिया वन टेबल स्पून, हल्दी हाफ टी स्पून इसमें जाएगी। इसी के साथ कुटी लाल मिर्च वन टेबल स्पून शामिल करेंगे और चाट मसाला डेढ़ टी स्पून के करीब मैंने शामिल किया है। इसी के साथ मैं शामिल करूँगी सोया सॉस मैंने डाला है यहाँ पे वन टेबल स्पून भर के, चिली सॉस डालेंगे वन टेबल स्पून। ये देखें ये चला गया। अब हल्के से सारा कुछ सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और साथ ही मैं इसमें शामिल कर दूंगी orange food colour one pinch ताकि इसका कलर अच्छा सा आ जाए। ये देखें ये मैंने डाल दिया है और सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी रख सकते हैं। मेरे पास तकरीबन सवा किलो के करीब चिकन है, उसके हिसाब से मैंने मसाले शामिल किए हैं इसमें। तो ये देखें कितने अच्छे से मैंने पेस्ट बना लिया है। अब चिकन ली थी मैंने सवा किलो के करीब एक साबुत चिकन थी, उसके चार टुकड़े करवाए और बारीक बारीक से कट लगा लिए डेढ़ डेढ़ इंच के फासले पे, ताकि अच्छे से चिकन मसाला अंदर तक चला जाए। तो ये देखें एक एक पीस उठा के इसके ऊपर मैं मसाला लगाती जा रही हूँ। इसी तरह सारे चिकन को मसाला लगा लेंगे। ये हो गया। अब इसको ढक के रखेंगे कम से कम तीन से चार घंटे के लिए, ताकि अच्छा सा मैरिनेट हो जाए। देखिए माशाल्लाह से चार घंटे के लिए मैंने इसे रखा मैरिनेट करने के लिए। अब कढ़ाई में डालूंगी मैं तकरीबन एक लीटर के करीब पानी। ये हो गया। अब इसके अंदर रखेंगे एक छन्नी। पानी इतना डालना कि जब बॉयल हो तो छन्नी के ऊपर तक ना आए, नीचे ही रहे। तो पाँच मिनट के लिए इसे हल्का सा बॉयल आने तक का वेट करेंगे। अच्छा सा बॉयल आ गया इसमें। अब मैं इसमें जो चिकन मैरिनेट करके रखी हुई थी एक एक पीस करके उठाएंगे और इसके अंदर रखते जाएंगे। तो ये देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छा कलर आया चिकन के ऊपर। एक एक पीस करके सेट करके रख देंगे अच्छे से इसके ऊपर, ताकि चारों तरफ से अच्छे से चिकन हमारी स्टीम हो जाए। तो जो बॉल के अंदर मसाला बचा है वो भी सारा निकाल के इसी के ऊपर लगा दूंगी मैं। ये हो गया। अब इसे ढक के रखेंगे कम से कम मीडियम फ्लेम पे पच्चीस मिनट के लिए, ताकि चिकन हमारी अच्छे से स्टीम हो जाए। अब इसकी स्पेशल चटनी तैयार कर लेते हैं। आधा कप मैंने इमली का पानी ले लिया गाढ़ा गाढ़ा सा, एक गट्ठी हरा धनिया, छः से सात हरी मिर्चें, वन टीस्पून नमक, वन टेबल स्पून कुटी लाल मिर्च, चार से पाँच जवे लहसुन के और वन टीस्पून इसके साथ सफ़ेद ज़ीरा लिया मैंने। अब ये सारी चीज़ें डालेंगे ग्राइंडर के अंदर। ये देखें ये चला गया। सारी चीज़ों को डाल के अच्छी तरह मिक्स कर ले, पीस लेंगे इसे अच्छे से।
ये हो गया। अब ढक के अच्छे से मज़ेदार सी चटनी तैयार कर लेते हैं। ये देखें माशाल्लाह कितनी अच्छी सी हमारी चटनी पिस चुकी है। आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए अब चिकन को चेक करते हैं। माशाल्लाह से चिकन को काफ़ी 25 से 26 मिनट हो गए पकते हुए, तो काफ़ी अच्छे से ये पक चुकी है। अब एक दफ़ा मैं चेक भी कर लेती हूँ, माशाल्लाह से अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो अब मैं इसे निकाल के तवे के ऊपर थोड़ा सा फ्राई करूँगी, हल्का सा दो से तीन टेबल स्पून ऑयल डाल के गरम करेंगे पहले और एक एक पीस उठा के इसके ऊपर रख दे जाएंगे ताकि अच्छा से इसमें कलर आ जाए। ये देखिए इस तरह मैं सारे पीसों को तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी ताकि अच्छा सा कलर आ जाए। बहुत ज़्यादा तेल नहीं मैंने डाला, बहुत हल्का सा तेल डाला है। तो इसी तरह सारी चिकन को फ्राई करेंगे चार मिनट के लिए बस। आप लोग रेसिपी ज़रूर ट्राई किया करें, रेसिपी पसंद आए दोस्तों में फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। कोई भी सवाल हो आप लोगों का तो लाजमी पूछा करें, मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपके हर सवाल का जवाब दे सकूँ। तो ये देखिए कितना अच्छा से इसमें कलर आ गया है। तो अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह से कितनी अच्छी सी हमारी chicken steam roast हमारा तैयार हो गया है। तो बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है, बहुत ही मज़े का बना है। तो देखिए लुकिंग वाइज कितना खूबसूरत लग रहा है ये, माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही मज़े का लग रहा है। तो चलिए इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी, मिलेंगे इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।